दिल्ली की क्षरद्धा वॉलकर हत्याकांड के बाद अब जारखंड के साहिब गंज जिले में इसी तरह की वारदात हुई है प्रेमी ने प्रेमिका की हत्याकर शब के तीस से ज़्यादा टुकड़े कर दिये सबूट छिपाने के लिए आरोपी ने टुकड़ों को बोरे में रख दिया था मुख्या आरोपी दिल्दार सहिट साथ की गिरफतारी हुई है मृतका ने प्रेम विवाह किया था और बीते कुछ दिनों से साथ में रह रहे थे मृतका का नाम रुबिका पहारिन था वह दिलदार नामक शक्स की दूस्वी पतनी थी फीफा विश्वकप 2022 के फाइनल में अर्जेंटीना से फ्रांस के हारने के बाद फुटबॉल प्रशंसकों ने कई जगहों पर हिंसक प्रदर्शन किये लियोन में हिंसक विरोध प्रदर्शन के दौरान धंगाईयों ने एक महिला चालक के वाहन पर पत्राव किया और टक कर मार दी पेरिस में चैंप सेलिसीज पर एकत्र हुए प्रशंसकों की भीड को तितर बितर करने के लिए आंसु गैस का इस्तेमाल किया पहारों पर बदले मौसम के मिजाज की वजह से मैदानी इलाकों में इसका प्रभाव नजर आने लगा है हर्याना, दिल्ली के अलावा पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, जार्खंड, मध्यप्रदेश, चतीसगर और राजस्थान में भी तापमान गिरा है कोहरा चाया है, दक्षिनी राज्यों में बारिश की संभावना है, अमेरिका की कड़ी हिदायत के बाद भी उत्तर कोरिया लगातार बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षन कर रहा है अब वह जासूसी सेटिलाइट को विक्सित करने पर काम कर रहा है कल उसने अंतिम चरन का परीक्षन भी किया इस टेस्ट में एक मिसाइल को कृत्रिम उपग्रह ले जाने वाले करिये के तौर पर दागा गया ट्विटर के मुख्यकार्यकारी अधिकारी एलोन मस्क ने माइक्रो ब्लोगिंग वेबसाइट पर एक पोल शुरू किया है करने का आरोप लगाया गया है IPL 2023 के लिए मिनी ओक्षन 23 दिसंबर को होना है लेकिन तीन फ्रेंचाइजी ने मिनी ओक्षन की डेट को आगे बढ़ाने के लिए कहा है ऐसे में संभावना है कि BCCIA यह तारीक आगे बढ़ा दे इस साल Bollywood की फिल्मों का बॉक्स ओफिस पर मिला जुला असर देखने को मिला ब्रहमास्तर भूल भूलया दो और दृश्यम दो को अगर छोड़ दें तो बाकी लगभग फिल्में कुछ कमाल नहीं दिखा पाई ऐसे में कमाई के मामले में साउत की लगभग सारी फिल्में Bollywood फिल्मों पर भारी परती नजर आई साउत की फिल्म RRR No.1 पर रही और Bollywood फिल्म The Kashmir Files को दूसरा स्थान मिला